नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रकाश और आप देख रहे हैं मेरे साथ PkRealFacts. तो आज के इस वीडियो में मैं Eiffel tower के बारे में बात करने वाला हूं। जी हाँ, सही सुना, 2015 में Eiffel tower दुनिया का सबसे ज़्यादा घूमा गया पर्यटन स्थल है दोस्तों। उस वक्त करीब 6.9 मिलियन लोगों ने इसे देखा था। एफिल है ही इतना सुंदर कि जो भी इसका दीदार करता है वह उसको देखता ही रह जाता है। तो चलिए आज जानते हैं एफिल से जुड़े कुछ मज़ेदार बातें। जी हाँ, Eiffel tower का निर्माण अठारह सौ नवासी में हुआ था। उसे वहां आयोजित हुए विश्व मेले के प्रवेश द्वार के रूप में तैयार किया गया था और बाद में उसे तोड़ने की योजना थी, पर इसकी सुंदरता, बढ़ती लोकप्रियता और इसे रेडियो एंटीना बनाने की योजना को पूरा करने के लिए इसे न तोड़ने का फैसला लिया गया। दोस्तों, यह पेरिस का सबसे ऊंचा स्ट्रक्चर है। इसकी ऊंचाई करीब इक्यासी माली वाली इमारत के बराबर है। अगर कोई व्यक्ति इसके सबसे ऊपर वाले माले पर पहुंचना चाहता है तो उसे एक हज़ार छह सौ पैंसठ सीढ़ियां चढ़नी होंगी। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जब दुनिया का सबसे क्रूर आदमी हिटलर पेरिस पहुंचा तो Eiffel tower के लिफ्ट की केबल काट दी गई थी ताकि हिटलर Eiffel tower के सबसे ऊपर ना पहुंच सके, क्योंकि एक हज़ार छह सौ पैंसठ सीढ़ियां चढ़ना किसी के लिए बिल्कुल आसान काम नहीं है। दोस्तों, Eiffel tower का नाम Gustav Eiffel के नाम पर रखा गया था। वह एक इंजीनियर थे और उनकी कंपनी ने ही एफिल को डिजाइन और उसका निर्माण किया था। गुस्ताव ने अमेरिका के स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के कुछ हिस्से को भी डिजाइन किया था। Eiffel tower के सबसे ऊपर वाले माले पर गुस्ताव का एक फ्लैट भी था। दोस्तों, रात में Eiffel tower की फोटो खींचना गैरकानूनी है। फोटो खींचने के लिए वहां के संचालकों से इजाज़त लेनी पड़ती है। दरअसल Eiffel tower पर लगी लाइट्स के डिज़ाइन पर उसके कलाकारों का कॉपीराइट है। यूरोप के कॉपीराइट कानून के मुताबिक कॉपीराइट वाली चीज़ों की तस्वीरें खींचना कॉपीराइट नियम का उल्लंघन है। दोस्तों दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे में फ्रांस के एक आविष्कारक कैरन ने एक ऐसा झूला बनाने की योजना बनाई जिसकी सवारी करने वाले लोगों को Eiffel tower के सबसे ऊंचे हिस्से से करीब एक हज़ार फीट नीचे यानी ज़मीन पर स्थित तालाब में फेंका जाता, लेकिन उनकी यह योजना सफल नहीं हो पाई क्योंकि ऐसा करने से लोगों की जान जाने का भी डर था। दोस्तों, Eiffel tower को रंगने में दस हाथियों के वजन के बराबर पेंट का इस्तेमाल किया जाता है। हर सात साल पर इसे पेंट किया जाता है, जिससे जिसमें साठ टन पेंट खर्च हो जाता है। दोस्तों दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस Eiffel tower को बनाने में कितना वक्त लगा था। इसके निर्माण में तीन सौ कारीगरों ने काम किया था। साथ ही इसे बनाने में खास तरह के अठारह हज़ार अड़तीस लोहे के टुकड़े और 2.5 मिलियन कील का इस्तेमाल हुआ था। वहीं इसे तैयार करने में दो साल दो महीने और पाँच दिन का वक्त लगा था।
दोस्तों, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स नाम के एक देश ने Eiffel tower के आकार वाला एक 10 डॉलर का सिक्का भी जारी किया था। Eiffel tower की कुछ और हम बातों को जानेंगे। दोस्तों, यहाँ रोशनी के लिए 20,000 बल्ब लगाए गए हैं। साल 2013 से हर दिन रात एक बजे यहाँ की लाइट्स बुझा दी जाती हैं ताकि बिजली की खपत कम हो सके। पूरी दुनिया में Eiffel tower के 30 प्रतिरूप हैं। वैसे लंदन ने एक ऐसे स्ट्रक्चर के निर्माण की शुरुआत की थी जो ऊंचाई में Eiffel tower को पीछे छोड़ देता, पर उसका निर्माण पूरा नहीं हो सका और आखिर में उस स्ट्रक्चर को कुछ सालों बाद तोड़ दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ दो में बिजली के झटके ने Eiffel tower, टावर के ऊपरी हिस्से को काफ़ी नुकसान पहुंचाया था, जिसके बाद उस हिस्से का दोबारा निर्माण किया गया। बदलते तापमान की वजह से इसकी ऊंचाई में 5.6 इंच का अंतर आ जाता है। इसके अलावा तेज हवा में यह टावर 2 से 3 इंच नीचे झुक जाती है। पहले पेरिस की बजाय स्पेन के बार्सिलोना में Eiffel tower का निर्माण किया जाने वाला था, पर इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया गया। 1923 में एक व्यक्ति ने किसी से लगाई शर्त के मुताबिक साइकिल से टावर की सीढ़ियों पर चढ़ाई की। वह यह शर्त जीत गया, लेकिन उसे इस गैरकानूनी काम के लिए स्थानीय पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दोस्तों, तो ये तो रही मेरी कुछ फैक्ट्स जो Eiffel tower से संबंधित थे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको कौन से सबसे ज़्यादा रोचक तथ्य लगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद।